मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता, मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता, हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ इतिहास का very very important objective questions कराने वाला हूं। और ये हमारा इतिहास का पार्ट टू वीडियो है। इससे पहले मैंने आप लोगों को पार्ट वन वीडियो दे दिया था, आप लोग पार्ट वन को देख लीजिए। और ये हमारा पार्ट टू है। आगे आप लोगों को करीबन और आठ से दस वीडियो आप लोगों को केवल और केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का ही मिलेगा, इसलिए आप लोग हर एक वीडियो को देख लीजिए। देखिए मैं गारंटी देता हूं, अगर आप लोग हर एक वीडियो को देख लीजिएगा ना तो 40 में से गारंटी है कि आपका 35 प्लस नंबर आएगा, ठीक है। गारंटी 100% का यहाँ पर मैं आपको गारंटी देता हूं कि 40 में से आप लोग 35 नंबर से ज्यादा लेकर आएंगे। और अगर आप लोग भाई और थोड़ा मेहनत करेंगे तो हो सके आप लोग 40 में 40 ले आइए, क्योंकि मैंने यहाँ पर शुरू में ही बोला है कि जो व्यक्ति अपना कर्म करते हैं अच्छे तरीके से उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता है। इसलिए आपको अभी कर्म करना है, आपको मेहनत से शिद्दत से पढ़ाई करना है। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर हम लोग फटाफट देख लेते हैं। करीबन यहाँ पर 50 के आसपास हमारा क्वेश्चन है। तो हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है। तो भाई हड़प्पा जो है ये हमारा रावी नदी के किनारे स्थित है। आगे चलिए, आगे देखते हैं, फटाफट देखेंगे हर एक क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था, किसने किया था? देखिए जोदड़ो यानी जोड़ो, हाथ कौन जोड़ता है भाई? जो दास होता है वही हाथ जोड़ता है, यानी राखल दास बनर्जी इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राखल दास बनर्जी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देख लीजिए क्या है। क्वेश्चन नंबर तीन है कि हड़प्पा सभ्यता में हमें हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं। देखिए हल, हल भाई हम लोग कहाँ पर जोतेंगे? तो बगान में हल जोतेंगे। कहाँ जोतेंगे? तो बगान में। तो बगान से याद रखिए बंगा, क्या बंगा यानी काली बंगा। काली बंगा में क्या हुआ है? हल का प्रमाण मिला है, याद रखिएगा। काली बंगा से क्या हुआ है भाई? हल का प्रमाण मिला है। आगे चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा था? तो कौन सा था? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो जो था ना, ये सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर या फिर सबसे बड़ा नगर था। क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए क्या है भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच क्या है कि लोथल कहाँ स्थित है? देखिए लोथल, ठीक है, लोथल हमारा जो है ये हमारा गुजरात में स्थित है। पांच का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, गुजरात। याद रखिएगा गुजरात इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगला जो क्वेश्चन है भाई हमारे पास क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है कि सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो भाई उन लोगों को लोहा का ज्ञान नहीं था। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास क्या है कि धोलावीरा का खोज किसने किया? किसने किया था? तो आर एस बिष्ट ने किया था, जिसका पूरा नाम हो गया रविंद्र सिंह बिष्ट। याद रखिएगा R S Bisht. Question number eight देख लीजिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट क्या है तो क्वेश्चन नंबर एट है भाई हमारे पास कि मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की। अभी मैंने आप लोगों को बताया जोदड़ो से जोड़ो, हाथ जोड़ो, हाथ कौन जोड़ता है, जो दास होता है, यानी राखल दास बनर्जी, इसका आंसर हो जाएगा। आठ का सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए हमारे पास क्या है। यहाँ पर क्वेश्चन एक बार रिपीट हो गया है। वही हल का प्रमाण कहाँ मिला है भाई, तो काली बंगान से मिला है। देखिए कहीं कहीं पर काली बंगा लिखा हुआ होता है, काली बंगा कहीं लिखा रहता है, ठीक है, और कहीं कहीं पर काली बंगान लिखा रहता है, तो टेंशन नहीं लेना है, काली बंगा काली बंगान एक ही चीज है। क्वेश्चन नंबर दस क्या है भाई, देख लो यहाँ पर कि सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी कौन, तो हड़प्पा मोहनजोदड़ो को सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी के नाम से जानते हैं। देखिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, करीबन दस से बारह वीडियो हमारा केवल और केवल ऑब्जेक्टिव का आने वाला है, और आप लोग हर एक वीडियो को देख लीजिए तभी आपका अच्छा रिजल्ट होगा, नहीं तो आपका अच्छा रिजल्ट नहीं हो पाएगा। ऐसे नहीं होगा कि आप लोग एक दो वीडियो को देखेंगे और बोलिएगा कि नहीं सर आप जो पढ़ाते हैं आता ही नहीं है, ऐसा नहीं, जितना मैं दूंगा आप लोगों को हर एक चीज को कर लेना है। इसके बाद जो हमारा अगला क्वेश्चन है देखिए क्या है कि सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था, तो जो मगध था ना, मगध, मगध सबसे शक्तिशाली महाजनपद था और टोटल मिलाकर सोलह महाजनपद था, याद रखिएगा। तो ग्यारह का सही उत्तर क्या हो जाएगा, मगध हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देख लीजिए भाई क्या है। क्वेश्चन नंबर बारह हमारे पास है कि पुराणों की संख्या कितनी है, तो पुराणों की संख्या कितनी है भाई, अट्ठारह। टोटल कितने पुराण है, अट्ठारह पुराण है। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, तो कौटिल्य या फिर चाणक्य, जो भी बोलेंगे आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि वज्जी को सामाजिक ग्रंथों में कहा गया है, तो वज्जी को सामाजिक ग्रंथों में क्या कहा गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गणतंत्र। क्या हो जाएगा, गणतंत्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि जनपद शब्द का शाब्दिक अर्थ है, तो जनपद मतलब होता है जहां लोग अपना घर बनाते हैं उसी को जनपद बोला जाता है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लीजिए भाई क्या है कि पांच चिन्ह वाले सिक्के बने होते थे, किसके बने होते थे, तो ये हमारे चांदी के या फिर तांबे के बने होते थे, या तो चांदी के बने होते थे या फिर तांबे के बने होते थे, यानी इसका ऑप्शन फोर सही हो जाएगा, यानी कि दो और तीन दोनों, यानी कि चांदी और तांबा इसका दोनों सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिए भाई क्या है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की गई थी, किसके द्वारा किया गया था बताना है, मुंडक द्वारा, बिंबिसार द्वारा, उदयभद्र द्वारा या फिर अजात शत्रु द्वारा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उदयभद्र द्वारा। और उदयभद्र को उदायन के नाम से भी जाना जाता है, उदायन बोलिए उदयभद्र बोलिए, दोनों का मतलब एक ही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या है कि तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित था, तो भाई ये पाकिस्तान में स्थित था, ठीक है, मतलब जब भारत और पाकिस्तान जब अलग हो गया तो जो तक्षशिला विश्वविद्यालय था ना, यह पाकिस्तान इलाका में ही पड़ा था। तो तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है भाई, तो पाकिस्तान में। यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमारे पास है कि फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था, तो ये जो फाहियान है ये चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था और चंद्रगुप्त द्वितीय को चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता है, याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है।
अगर कहीं पर अगर ऑप्शन चंद्रगुप्त विक्रमादित्य दिया रहे तब भी वही आंसर हो जाएगा। यानी फाहियान जो है वह विक्रम विक्रमादित्य बोलिए, यानी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य बोलिए या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय बोलिए, दोनों का मतलब एक ही होगा और इसी के शासनकाल में भारत आया था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर बीस है कि भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो भाई समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन बोला जाता है। समुद्रगुप्त को क्या बोला जाता है? भारत का नेपोलियन बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है, महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है? देखिए महाभारत में विवाह आठ प्रकार का होता है और ये जो भीष्म पितामह द्वारा ये जो वर्णित किया गया था किस अध्याय में, किस आ, किस यहाँ पर अध्याय में वर्णित किया गया है, महाभारत के आदि पर्व की किस अध्याय में वर्णित किया गया आपको बताना है। तो एक सौ दोवें अध्याय में वर्णित किया गया है और महाभारत में आठ प्रकार के विवाह का वर्णन है। इस बात को आप लोग अपने खोपड़े में घुसा लीजिए। क्वेश्चन नंबर बाईस हमारे पास क्या है भाई, देख लीजिए कि अंबा अंबालिका किसकी पत्नियां थी? तो विचित्र विधि इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी ये विचित्र विधि की पत्नियां है। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर एक नोट लिख दिया है कि अंबा जो है महाभारत में काशीराज की पुत्री बताई गई है। अंबा की दो और बहनें थी, अंबिका और अंबालिका। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है कि महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी। पांडु भी हो जाएगा, धृतराष्ट्र भी हो जाएगा, विदुर भी हो जाएगा, यानी कि ये सभी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तेईस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लो भाई क्या है कि घटोत्कच किसका पुत्र था? तो जो घटोत्कच है ये भीम का पुत्र था और ये बहुत ही बलशाली था। घटोत्कच भीम और हिडिंबा, ठीक है, हिडिंबा का यहाँ पर का लिख दीजिएगा का पुत्र था और ये बहुत ही क्या था, बलशाली भी था। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस देख लो भाई, क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या है कि भीम ने हिडिंबा के साथ कौन सा विवाह संपन्न किया था? यानी भीम और हिडिंबा के बीच जो शादी हुआ था, देखिए भीम तो भीम था लेकिन हिडिंबा एक राक्षसी थी, तो इन दोनों के बीच में जो शादी हुआ था इस शादी का नाम क्या है, ठीक है, किस प्रकार का शादी हुआ था, तो गंधर्व विवाह इसको बोलेंगे। क्या बोलेंगे? गंधर्व विवाह बोलेंगे। यहाँ पर देखिए भाई अगला जो क्वेश्चन है क्या है कि द्रौपदी किसकी पत्नी थी? तो द्रौपदी अर्जुन, नकुल, सहदेव यानी पांचों पांडव की ये पत्नी थी, ठीक है, यानी इन सभी का हो जाएगा। पांच पांडव में कौन था? युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव। सबसे बड़ा कौन था भाई? तो युधिष्ठिर था, उसके बाद भीम, उसके बाद अर्जुन, उसके बाद नकुल, उसके बाद सहदेव। याद रखिएगा मैंने पांचों पांडव का नाम यहाँ पर लिख दिया है। अगला जो क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या है देख लीजिए, क्या है, कर्मे वाधिकास्ते मां फालेसु कदाचन श्रीमद् भागवत गीता के किस अध्याय में वर्णित है? तो भाई ये दूसरे अध्याय में वर्णित है, ठीक है, यानी कि अध्याय दो और श्लोक सैंतालीस है। याद रखिएगा कभी कभार श्लोक भी पूछ लिया जाता है, तो ये हमारे दूसरे अध्याय में यानी कि द्वितीय अध्याय में ये वर्णित है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देख लो भाई यहाँ पर क्या है, श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं? तो महात्मा गांधी ने भी क्या है, विवेकानंद ने भी क्या है, बाल गंगाधर तिलक ने भी क्या है, यानी इन सभी ने, यानी इनमें से सभी इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देख लो क्या है।
जो महाभारत का जो लड़ाई है जो कुरुक्षेत्र के मैदान में चल रहा था, यह कितने दिनों तक चला था? तो भाई ये टोटल मिलाकर 18 दिनों तक चला था, 18 दिन याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 30 की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 30 हमारे पास क्या है कि गंगापुत्र किसे कहा जाता है? गंगापुत्र किसको बोला जाता है? तो भीष्म को। भीष्म को क्या बोला जाता है? गंगापुत्र, यानी भीष्म पितामह को गंगापुत्र कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 31 देख लो क्या है कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जो जन्म है लुम्बिनी में हुआ था। कहाँ हुआ था? लुम्बिनी, याद रखिएगा, लुम्बिनी में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि स्तूप का संबंध है किससे? तो बौद्धों से, यानी बौद्ध धर्म से स्तूप का संबंध बताया जाता है। क्वेश्चन नंबर 33 की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 33 क्या है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, तो कौन थे भाई? तो ऋषभदेव। ऋषभदेव जो थे वो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे और जो महावीर स्वामी थे ये जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे। तो यहाँ पर प्रथम तीर्थंकर कौन हो गए? ऋषभदेव, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 क्या है कि महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। वर्धमान ऐसे भी लिखा हो सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है, ऐसे बोलिए चाहे ऐसे बोलिए, दोनों का मतलब एक ही हो गया। और महावीर के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था। क्वेश्चन नंबर 35 क्या है कि किस पेड़ के नीचे महावीर को ज्ञान प्राप्त हुआ? तो साल पेड़ के नीचे महावीर को ज्ञान प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर 36 देख लो क्या है कि सांची मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो रायसेन, याद रखिएगा रायसेन। पहला बात सांची जो है वह मध्य प्रदेश में स्थित है और मध्य प्रदेश के किस शहर में? तो रायसेन शहर में ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर 37 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 हमारे पास क्या है? क्वेश्चन नंबर 37 है कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया? तो अलबरूनी जो था यह महमूद गजनी के साथ भारत आया था, ठीक है। मोहम्मद गजनी लिखा रहता है कहीं पर, कहीं पर मोहम्मद गजनवी लिखा रहता है, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब मोहम्मद गजनी के साथ वो भारत आया था। यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? तो ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 39 देख लो, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 39 क्या है हमारे पास कि इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो मोरक्को। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट करिए। जो इब्न बतूता है ये मोरक्को का क्या था? यात्री था। क्वेश्चन नंबर 40 देख लो क्या है कि कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो यह जहांगीर के दरबार में आया था। जहांगीर इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 हमारे पास क्या है कि इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? तो अरबी भाषा में लिखा था। किस भाषा में? अरबी भाषा में लिखा था। क्वेश्चन नंबर 42 देख लेते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 42 है कि किताब उल हिंद, और इसी को तहकीक ए हिंद के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो है यानी किताब उल हिंद अथवा तहकीक ए हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा है, माने किसके बारे में लिखा गया है? तो याद रखिएगा अलबरूनी। अलबरूनी के बारे में इस पुस्तक में लिखा गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43 देख लेते हैं क्या है कि इब्न बतूता किस सुल्तान के शासनकाल में भारत आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में ये भारत आया था। क्वेश्चन नंबर 44 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 हमारे पास क्या है तो क्वेश्चन नंबर 44 है कि किताब उर रेहला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो इब्न बतूता का, ठीक है। चौवालीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सौ यहाँ पर, यानी option number C Ibn Battuta इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देख लीजिए क्या है कि मोहम्मद इब्न जुजिये ने मोरक्को के सुल्तान के कहने पर किसका यात्रा वृत्तांत लिखा? तो किसका यात्रा वृत्तांत लिखा था? तो इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत लिखा था। क्वेश्चन नंबर 46 देख लीजिए क्या है कि निम्न में से कौन महिला संत थी? तो मीरा, अंडाल, कराइकल, ये तीनों में से तीनों हो जाएगा, यानी कि इनमें से सभी इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47 देख लीजिए क्या है यहाँ पर कि कराइकल अमायार नामक महिला किसकी भक्त थी? तो ये शिव भक्त थी। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 देख लो भाई यहाँ पर क्या है। क्वेश्चन नंबर 48 है कि विष्णु को अपना पति कौन मानती थी? तो विष्णु को अपना पति कौन यहाँ पर मानती है? चार ऑप्शन में से जिसका सही उत्तर हो जाएगा अंडाल। अंडाल जो है वो विष्णु को अपना पति मानती थी। क्वेश्चन नंबर 49 देख लीजिए क्या है यहाँ पर कि रामानंद के शिष्य थे। तो रैदास, कबीर, धन्ना, पीपा सब के सब ये सब क्या है? रामानंद के शिष्य थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देख लेते हैं जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्या है कि शाहजहां की किस पुत्री ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब के अजमेर स्थित दरगाह का वर्णन किया है? तो जहां आरा ने किया है, याद रखिएगा किसने? जहां आरा। तो देखिए यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को टोटल 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बताया। आगे और आप लोगों को बहुत सारा ऑब्जेक्टिव का वीडियो मिलने वाला है, साथ ही साथ सब्जेक्टिव का भी वीडियो मिलेगा। इसलिए अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए और आप लोग मुझे Instagram पर भी फॉलो कर लीजिए। मेरा आईडी है Super Concept Classes, ठीक है। आईडी मेरा क्या है भाई? Super Concept Classes के नाम से है, तो आप लोग Instagram में भी मुझे फॉलो कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।